देखिए एक पजल पे बेस्ड क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है समझिएगा। 8 friend A through H, A through H का मतलब हुआ कि आपके 8 फ्रेंड्स हैं, like A B C D E F G and H, ऐसा बोला गया है। Are sitting around a circular table playing a game of card. They belong to two different teams X and Y. दो टीमें हैं X and Y. No two person of the same team sit in adjacent, मतलब दो लोग जो हैं वो एक साथ नहीं बैठेंगे, एक टीम के अपोजिट बैठेंगे, ऐसा मतलब हुआ। अब बोला है A sit neither opposite to D nor to H but sitting in between C and G. मतलब आप एक सर्कल को पहले बना लीजिए, जो जो कंडीशन दी है उनको बहुत अच्छे से करिएगा जिससे कि मिस्टेक ना हो। तो ये हम पहले तो 8 लोगों की पोजीशन को रेक्टिफाई कर लेते हैं। ये कर लिया हमने रेक्टिफाई। अब क्या बोला है इस क्वेश्चन को सुनते चलिए कि ए जो है उसके अपोजिट डी नहीं होगा और ना ही एच होगा। देखो A is neither opposite D nor H but sitting between C and G, तो सी एंड जी ऐसे ले सकते हैं। हो सकता है जी आ जाए तो सी यहां, वो हम बाद में चेंज कर लेंगे, ठीक है। B sit neither opposite to A nor G, ठीक है। जो बी है ना तो वो ए के अपोजिट बैठेगी ना वो जी के अपोजिट बैठेगी, but sitting between F and G. तो अगर मैं मान लो बी को यहां ले लूं, क्योंकि यहां लेता, देखो यहां तो ले नहीं सकता क्योंकि बिटवीन बोला है, तो बी यहां लेता तो जी के सामने हो जाता, नहीं ले सकता। बी यहां ले नहीं सकता क्योंकि ए के सामने हो जाता। बी यहां इसलिए नहीं ले सकता क्योंकि बी लेने पर यहां दो लोग नहीं है। तो मैंने अगर बी को यहां ले लिया तो अब बोला है B is F and D. अच्छा डी यहां होगा नहीं तो डी यहां होगा तो एफ यहां होगा। क्यों नहीं होगा डी बेटा? क्योंकि ए के अपोजिट डी नहीं बैठेगा तो डी इधर रख लिया, तो एफ और डी के बीच में बी भी हो गई, बी के अपोजिट में ना तो ए है ना जी है, ये भी हो गया। अगर आप सोचो यहां रखते तो क्या होता। अब आपको लगभग लगभग सब मिल गया। बी एंड एच, देखिए बी एंड एच, बी और एच जो है belong to the team X, तो बी और एच अगर एक ही टीम के हैं, D sit opposite to E, तो डी के अपोजिट ई है तो इसके अपोजिट हो गया एच। अब ये पूरा एक सर्कल बन गया। अब आपसे कभी भी पजल्स में रूल ये होता है कि जो स्टेटमेंट है उससे पहले आप एक प्रॉपर डायग्राम बनाएं। अगर डायग्राम एक बार में बनता है ठीक, दो बार में बनता है दो बार में करें। अगर डायग्राम गलत बना तो पूरे जितने भी क्वेश्चन रिलेटेड, अभी तो दो ही हैं पर 2 3 4 जो भी क्वेश्चन होंगे वो सब रॉन्ग हो जाएंगे, बी केयरफुल। अब जैसे इसमें बोला है who are the team member of team X. अब एक्स कैसे पता चलेगा? क्योंकि हमें एक्स के बारे में पता है बी और एच, बी और एच जो है वो एक्स के पार्ट है, तो बी अगर है एच अगर है तो क्योंकि नेबर तो होंगे नहीं, तो इसका मतलब बी एच के बाद सी भी होगी और फिर जी भी होंगी।
तो B H, देखो जैसे इसमें B H तो था ही नहीं, B H C G जो इसमें ही है, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, D। अब बोला who are sitting adjacent to E, E के पास कौन बैठा है, H और C, तो ये हो गया आंसर D। ऐसे ही आपसे कुछ भी पूछ सकते थे किसी के भी आसपास, तो आप इजीली इसको बता सकते थे।